हेई गईस तो फाइनली जो सस्पेंस था कि मनपरीद सिंग सर अब कौनशे टीम के हेड कोच बनने वाले जब से ये न्यूज आ रहा है कि गुजराज जाइन्स के हेड कोच राम मैड सिंग बन चुके जो कि ऑफिशिली कंफर्म है उसके बाद से मैक्सिमुम फैंस का यही डा मनपरीद सिंग के साथ इंस्टाग्राम में वह लाइब में सब कुछ पता चल चुका है तो वहां पर मनपरीद सिंग सर से जब कोईशन पूछा सुनी तने जा शरने कि आप अब क्या कमेंटरी वापस करने वाले जैसे आप सीजन सिक्स में करते थे या फिर कोई टीम के सुनी हो चुके हैं अगर्व उनके साथ साथ नीर गुलिया सर को भी साइन कर लिया गया है आप सब जानते कि दिखने लाला है यह मापको बताने वाला हूँ ऑके तो उस वीड़ो में जब पूछा गया थे कौनसी टीम के साथ अब दिखने वाले तो उसको तो क्लियर नहीं की है मनपीद सिंग सर्ण ने उन्होंने ये कहा है कि दो-तीन दिन में आपको क्लियर हो जाएगा शाटड़े संड़े तक कोई टीम एनॉंस्मेंट कर देगी कि मैं और नीर गुलिया कौन से तीम के साथ मनपीद सिंग सर और नीर गुलिया जोड़ने वाले तो यार सोट से से पता चला है कि मनपीद सिंग सर और नीर गुलिया सर यहां पर हरियाना स्टीलेट्स के हेड कोच और एसिस्टेंट कोच की और पर दिखेंगे मतलब यहां पर मनपीद सिंग सर जो हरियाना स्टीलेट्स के जो हेड कोच बन चुके है और नीर गुलिया सर एसिस्टेंट कोच के रोल में दिखने को मिलेंगे हरियाना स्टीलर्स में तो यार यह एक अपडेट है मतलब अल्मोस्ट कंफर्म है ठीक है 90 परशंट यह कंफर्म है 10 परशंट की कंफर्मिशन बाकी यह टीम के द्वारा अभी तक हरियाना ने कोई अनॉंस्मेंट नहीं किया है लेकिन यह कंफ प्रणे टीम गुजराज जैंट को छोड़के अब नई टीम में गया है अर्याना स्टीलर्स में और राकिस्त कुमार सरभ अर्याना स्टीलर्स के हेड कोच नहीं रहने वाले यह बहुत बड़ा अपडेट है मनपित सिंग का फाइनली टीम रिवील हो चुका है हरियाना कर देगी एक दो दिन में और जैसे कोई ऑफिचन अनॉस्मेंट आएगा उसके बार में विड़ो बना दूंगा लेकिन यह कंफर्म हो चुका है लगवक 90 परसेंट कंफर्म है बस 10 परसेंट यहां पर फ्रेंशाइजी ने मतब कंफर्म नहीं किया लेकिन एक दो दिन में हो कोई डाउट नहीं था और एक और अप्डेट यह आ रहा है यू मुंबा की तरफ से कि जो यू मुंबा की जो हेड कोच है राजगुरू सुब्रमनियन सर जो की सीजन इट में कोच थे और सीजन सेवन में ऐस प्लेयर खेले थे यू मुंबा के लिए उनको यहां पर हेड़ सर यहां पर हेड कोच बन सकते हैं यू मुंबा के लिए तो यह सारे अपडेट्स थे हेड कोच के उपर और फाइनली मैं वापस एक वार लास्ट में मैं कंक्लूड करना चाहूंगा कि यहां पर मनपीद सिंग सर और नीर गुलिया सर यहां पर दोनों एज़ा कोच दिखने सर मतब ऑक्षन टेबल में तलासेंगे उन्हें मनपीद सिंग सर ने साफ कर दिया कि पर्शनली ऑक्षर में टार्यट करने ही वाले सुनील परवेश को अगर वो ऑक्षन में जाते है ऐसा बहुत कम चांसे उन्होंने यह काया कि अब सब राम मेर्ट सिंग सर के उपर है अग कैसा लगा वीडियो कमेंट करके जरूब बताएगा जब तक अफिशेर अप्डेट आ जाएगा मनपीद सिंग सर के उपर मैं एक और वीडियो बना दूँगा अभी तो यह कंफर्म है यह 90 पोशन की वो हरियाना श्टीलर्स के एट को जबन चुके है चलेगा इस वीडियो झाल